दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त MANOJ MISHRA, एक फिलोसोफर और एस्ट्रोलॉजर में आप सभी लोगों का अपने YouTube channel ASTRO AAURA WORLD में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप लोग अभी मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, और अगर आप लोग अपने जन्म के नक्षत्र की पॉजिटिव ऊर्जा से जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए। आज हम लोग चर्चा करेंगे Makar lagna वालों का ये July 2024 का महीना किस प्रकार के ऊर्जा लेकर आ रहा है। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे गोचर की। देखिए, अगर आपकी कुंडली में यहां 10 का अंक लिखा हुआ है तो ये कुंडली किसकी कहलाएगी? Makar lagna वालों की कुंडली कहलाएगी। और अगर आप लोगों ने मेरा वो वीडियो की मान Makar lagna वाले लोग कैसे होते हैं अब तक नहीं देखा है तो आई बटन पर क्लिक करके वो वीडियो आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले परिवर्तन होता है शुक्र में। 8 तारीख को शुक्र मिथुन से निकलकर कर्क राशि में आ जाएंगे। अगर मंगल की बात करते हैं तो मंगल 13 जुलाई को वृषभ राशि में चले जाएंगे। और अगर सूर्य की बात करते हैं, सूर्य 16 तारीख को कर्क राशि में आ जाएंगे। बुध 20 तारीख को, 20 जुलाई को सिंह राशि में आ जाएंगे। तो ये तो वो ग्रह हुए जिनका परिवर्तन हो रहा है। अब बात करते हैं देखिए शनि की, जो कि पूरे के पूरे महीने आपके अभी इसी मतलब कुंभ राशि में चलते रहेंगे, लेकिन 30 तारीख के बाद क्या होगा, ये वक्री हो जाएंगे। हम लोग बात करेंगे राहु की, जो नक्षत्र परिवर्तन करेंगे अभी जुलाई में, और आपके इस समय थर्ड हाउस में या कहें मीन राशि में चल रहे हैं। अगर हम लोग बात करेंगे गुरुदेव बृहस्पति की, तो पूरा महीना आपके फिफ्थ हाउस में वृषभ राशि में ही गोचर करते रहेंगे। अब बात करते हैं डेट वाइज प्रेडिक्शन की। 1, 2, 15, 16, 28 और 29 ये बिजनेस टाइम है। बिजनेस टाइम उसको कहते हैं कि अगर हम कोई नया बिजनेस करने चाहते हैं तो ये डेट्स अच्छी है। अगर हम अपने बिजनेस को बढ़ाना चाहते हैं, कुछ बड़े-बड़े डिसीजन लेने चाहते हैं बिजनेस से संबंधित, और बिजनेस से आप जॉब को भी समझ सकते हैं, जॉब से संबंधित, तो ये डेट्स आपके लिए बहुत अच्छी है। बात करते हैं 3, 4, 17 से लेके 19 तक, 30 और 31 ये गुड टाइम है। 6 और 7 एनिमी जो हमारे शत्रु पक्ष है, थोड़ा हावी होने की कोशिश। 7 से लेके 9 तक आपको नो आर्ग्यूमेंट्स विद स्पाउस, मतलब जो वो कहें थोड़ा सा अवॉइड करके चलना है। और बात करते हैं 10, 11, 24 और 25 हेल्थ इश्यूज। अगर बारह, चौ-, 12 से 14 और 26 से लेके 27 तक ट्रबल्ड माइंड, ऐसा समय जिस समय मतलब जैसा कहते हैं ना कि, अ, कोई किसी ने कुछ कह दिया तो आपको कुछ बुरा लग गया, मतलब कुछ ना कुछ नेगेटिव थिंकिंग हमारे माइंड में चलती रहती है। तो इसमें हमें ये करना होता है कि किसी भी संबंध में कोई हमें बिग डिसीजन लेने से बचना होता है। बात करते हैं आपसे 20 और 21 की खर्चे वाला समय है, 22 और 23 लव एंड रोमांस का टाइम है। अब हम लोग आते हैं अपनी कुंडली के ऊपर। Makar lagna की कुंडली, लग्नेश कौन है? शनि। 30 जून के बाद ये वक्री हो जाएंगे। सेपरेट वीडियो मैं आपको बनाकर दूंगा उसके लिए।
और अब आप ये देखोगे कि जब हमारे लग्नेश का संबंध सेकंड हाउस से बनता है, अभी क्या है कि ये पीछे के काम को भी, मतलब उससे पहला वाला हाउस, मतलब लग्नेश पर भी इनकी दृष्टि जाएगी। तो सबसे पहले तो आप ये समझो कि ये जो महीना जुलाई का रहेगा, कुल मिलाकर आपको मजबूती प्रदान करेगा। आपके डिसीजंस, जो भी आप किसी भी फील्ड में डिसीजन लेते हो उसमें कैसे होगा, मजबूती प्रदान करेगा लग्न को। और दूसरी बात यह कि आपका सारा माइंड किस चीज की तरफ रहेगा, पैसे को अर्जित करने की तरफ लगा रहेगा। बात कर लेते हैं थर्ड हाउस की। थर्ड हाउस किस चीज का होता है? आस पड़ोस का होता है, छोटे बहन भाइयों का होता है, पराक्रम का होता है, छोटी मोटी यात्राओं का होता है, या वीजा वगैरह अगर हम लोग ट्राई करते हैं उसका होता है, डॉक्यूमेंट्स वगैरह से संबंधित होता है। इसमें है राहु बैठे हुए, और इनका खुद की तो कोई राशि होती नहीं है। काम किसकी तरह करेंगे? गुरुदेव बृहस्पति की तरह काम करेंगे। अभी राहु जिस नक्षत्र में चल रहे हैं उसके बाद ये नक्षत्र परिवर्तन करेंगे, शनि के नक्षत्र में आ जाएंगे। तो किसकी तरह वर्क करना शुरू कर देंगे? शनि का भी रिजल्ट आपको देना शुरू करेंगे। और शनि इस समय किस किस को मजबूत कर रहा है? लग्न को मजबूत कर रहा है, पैसे के दृष्टिकोण को मजबूत कर रहा है। तो कुल मिलाकर इस समय आपका जो थर्ड हाउस से संबंधित काम है एकदम कैसा हो गया, परफेक्ट होता चला जा रहा है। अगर आप थर्ड हाउस से संबंधित कोई भी काम करना चाहते हैं इस समय कीजिए। अपने किसी प्रोडक्ट को ऑनलाइन लॉन्च करना चाहते हैं उसको कीजिए। खुद को लोगों के सामने लेकर आना चाहते हैं वो सब काम आप इस समय कर सकते हैं। अगर आप चाहते हो कि विदेश घूमने का आपका मन है तो और कोई, कोई आपको अभी ऐसी चीजें दिख नहीं रही है, आप अगर प्रयास करते हो तो आपका ये काम भी बनता है। हम लोग बात करते हैं आपके फोर्थ हाउस की। देखिए मंगल की एनर्जी के फोर्थ हाउस में, मतलब भौतिक सुख साधनों के हाउस में हमारे मंगल का आना, इसका मतलब क्या है? देखिए मंगल तेरह तारीख को यहां से गोचर में चले जाएंगे, लेकिन जब तक ये यहां पर हैं इनका काम क्या रहेगा? एक तो मन को परेशान करेंगे, मन में क्रोध की भावना आपके पास रहेगी। किसी भी व्यक्ति की कोई बात अगर आपको बुरी लग गई तो आपका मन ये करेगा कि मैं उसको अभी फोन करूं और जिस तरीके से उसने मेरे से बात की है ना, उससे दुगनी बुरी तरीके से मैं उससे बात करूं। तो ये एक जिसे कहते हैं ना मन की ऊर्जा। इस समय बैठे कौन है वहां पर? मंगल बैठे। घर किसका है? खुद का, उनका अपना घर है। तो यहां पर एग्रेसिव आपकी सोच होगी, आपकी बात करने का ढंग ऐसा होगा कि बिल्कुल सामने वाले को जैसे कहते हैं ना कि अपनी बातों से ही इतना सुना देना कि वो कुछ कर ना पाए। तो इस तरीके की भावना आपके पास रहेगी। लेकिन जैसे ही मंगल तेरह तारीख के बाद आपके फिफ्थ हाउस में चले जाएंगे, ये जो ऊर्जा है जो आपके मन को परेशान कर रही थी ये अभी चेंज हो जाएगी। तो ये चीज भी आपको समझनी है। हम लोग बात करते हैं आपके फिफ्थ हाउस की, जिसमें थे गुरुदेव बृहस्पति। एक बहुत अच्छा प्लेसमेंट जिसको मैं कहता हूं कि फिफ्थ हाउस हमारा किस चीज का, एजुकेशन का हाउस है।
जिन लोगों की जो Makar lagna वाले लोग हैं, अगर किसी हायर एजुकेशन में वो ज्यादा चाहते हैं, हायर एजुकेशन क्यों कहा, फिफ्थ हाउस पर इनकी नजर जा रही केतु में, वहां केतु बैठे। अगर आप किसी रिसर्च वर्क से जुड़े हुए, अगर आप कोई ऐसी एजुकेशन, मान लीजिए आप कोई एजुकेशन में थे और वो बीच में कोई रुक गई या कुछ हुआ, तो आपने अगर दोबारा पढ़ाई शुरू करनी है, बहुत अच्छा आपका काम चलेगा। आप एक अच्छे एडवाइजर बनते हो। फिफ्थ हाउस में जब गुरुदेव आते हैं, आप फिफ्थ हाउस किसका है, परामर्श देने का हाउस भी है। तो आपका ये वाला जो इच्छा है ना कि मैं दूसरों को कुछ दूसरों के लिए काम करूं, उससे कुछ पैसा भी अर्न करूं, तो ये काम भी आपका बहुत अच्छा इस समय चलेगा। इंट्राडे ट्रेडिंग का हाउस भी है। अगर आप चाहते हो कि कुछ पैसा मैं शेयर मार्केट वगैरह में लगाऊं, अगर आपको नॉलेज है तब की बात है, तो यहां से आपका पैसा निकाल के देगा। क्यों? सेवेंथ हाउस, सेवेंथ दृष्टि इसकी कहां जा रही है, लाभ भवन पर जा रही है। तो लाभ दिलाने का काम बृहस्पति से जुड़े कोई काम करते हो, उसमें सलाह देना हो गया, पढ़ाई से संबंधित हो गया, लेक्चर देना हो गया। और थर्ड हाउस में बैठे वैसे भी राहु बैठे हैं, मतलब गुरुदेव बृहस्पति अगर कोई इच्छा प्रकट करते हैं तो राहु क्या करेंगे, उसको पूरा करने का काम करते हैं। हम लोग बात करते हैं आपके सिक्स हाउस की, जिसमें आप कॉम्बिनेशन देख रहे होगे इस समय सूर्य का और शुक्र का। सूर्य कहां से आए, एट्थ हाउस से आए। शुक्र कहां से आए, शुक्र की अगर हम चर्चा करते हैं तो जहां दो का अंक लिखा है, मतलब फिफ्थ हाउस के मालिक है और हमारे टेंथ हाउस के मालिक है। दोनों चीजों को आप जरा बारीकी से समझो। जब हमारे एट्थ हाउस का मालिक सिक्स हाउस में होता है, मतलब संघर्ष के हाउस में है, एट्थ हाउस का मालिक मतलब थोड़े से ज्यादा बुरे घर का मालिक कहां पर है, हमारे छठे हाउस में बैठा है। और बैठा किसके साथ है, जो हमारे टेंथ हाउस का मालिक है। इसका मतलब है कहीं ना कहीं हमारा झगड़ा किससे होगा, जहां हम काम करते हैं, जहां हम जॉब करते हैं, जहां हम बिजनेस करते हैं। और ये हाउस हमारा उनका भी होता है, हमारे एम्प्लॉइज का हाउस भी होता है, रोग ऋण शत्रु का हाउस भी होता है। तो इस समय क्या मतलब है कि जो हमारे यहाँ काम करते हैं उनसे हमारा झगड़ा तय है। जिस जगह हम काम कर रहे हैं वो भी हमारी किसी ना किसी बात पर हमारी बात को बुरा मानेंगे, लेकिन जीत किसकी होगी, जीत आपकी होगी। इस वजह से आपको ज्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। अब हम लोग बात करते हैं आपके सेवेंथ हाउस की। अब देखिए सेवेंथ हाउस में सिक्स हाउस का मालिक बैठा हुआ है, सिक्स हाउस का मालिक सेवेंथ हाउस में बैठा हुआ है, और हमारा भाग्य भवन का मालिक भी बुध है। इसका ये मतलब है कि पूरी तरीके से सेवेंथ हाउस में इंटरफेयर किस किन लोगों का रहेगा, एक तो हमारे बड़े बुजुर्गों का रहेगा और दूसरी बात जो लोग हमारे नीचे काम करते उनका भी रहेगा। इस चीज को हल्के में आप मत लीजिए, क्योंकि होता क्या है कि जब हम घर पे रहते हैं तो कोई हमारे घर में जैसे लोग काम करते हैं और वो उनसे अगर किसी बात पर चर्चा हो जाती है, जैसे मान लीजिए अभी तो आप झगड़ के बाहर गए हो अपने स्पाउस से, आपकी स्पाउस किसी से बात करेगी जो घर में काम करे, तो उनकी राय उनके ऊपर बड़ा भारी इफेक्ट डालेगी, आपका झगड़ा किस तरीके का आगे चलेगा, इस तरीके की बात। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, एक उपाय मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले जो वर्कर हमारे आ, मतलब अंडर में काम करते हैं, हमेशा उनको आपको अपने फेवर में लेकर काम करना होगा, जिससे रिपोर्ट आपके फेवर में लगेगी कि हाँ जी उनकी वो तो बहुत अच्छी तरह से बात करते हैं, इस टाइप वाली बात। तो इसका जो प्रभाव पड़ता है ना, बुध क्या है, बुध एक कलाकार ग्रह है, बोलने वाला ग्रह है, और जब सेवेंथ हाउस में वो बैठा हुआ है तो स्पाउस क्या करेगा, आपसे जरूरत से ज्यादा मतलब बहस वाली बातचीत में पड़ जाती है बात। तो ये चीज आपको थोड़ा समझनी है। लेकिन जब बुध एट्थ हाउस में आएंगे 20 तारीख के बाद, तो ये जो इफेक्ट है कम होने की जगह और क्या है, थोड़ा बढ़ता हुआ दिखाई देता है। एट्थ हाउस की चर्चा करते हैं। एट्थ हाउस का मालिक पहले तो पहुंच जाएगा सिक्स हाउस में, तो हमारे संघर्ष बढ़ाता है, ठीक है, कोई बात नहीं। फिर आप जब ये यहां पर आएंगे 16 तारीख के बाद, तो ओवरऑल क्या करेगा, जो हमारे स्पाउस के मूड को भी थोड़ा सा फ्लक्चुएट करेगा, उसको थोड़ा जैसे गर्म है ना सूर्य, आप इस तरीके से समझो, तो ये चीज आपको थोड़ा सा मेंटेन करके अभी चलनी है। अब हम लोग बात करते हैं आपके नाइन्थ हाउस की, जहां केतु है और गुरुदेव बृहस्पति की दृष्टि बनी है। देखिए ऐसा होता है कि ग्रह अपना अपना स्थान चेंज करते रहते हैं, लेकिन हमें उनसे फायदा उठाना है। इस समय गुरु की दृष्टि कहां पड़ रही है, भाग्य पे पड़ रही है। इसका मतलब क्या होता है कि अगर हमें कोई भी बिजनेस, कोई भी चीज, कोई भी जॉब में ट्राई करनी है, समय उपयुक्त है। उस समय को अपने स्पाउस वगैरह से लड़ाने की, लड़ने की जगह अगर हम अपने रिसर्च में, अपने वर्क में लगाते हैं तो वो ज्यादा बेनिफिशियल होता है, जिससे हम पैसे को कमाने का काम करने लगते हैं। बात करते हैं टेंथ हाउस की। टेंथ हाउस का मतलब यह है कि जब तक शुक्र यहाँ पर है, जिन लोगों को अभी जॉब वगैरह नहीं मिली है, आपको जॉब पूरी तरीके से मिलेगी। और जब शुक्र हमारे सेवेंथ हाउस में आएंगे तो जॉब मिलने की जो संभावना है ये 8 तारीख से भी ज्यादा आपकी बढ़ जाएगी। तो इस पूरे महीने में जिन Makar lagna वालों को अभी जॉब नहीं लगी है तो उनकी प्रोबेबिलिटी बढ़ती है। तो इस चीज तरीके से आप काम कीजिए। बात करते हैं इलेवेंथ हाउस की। मालिक कौन है? मंगल। बैठे कहां पर है? फोर्थ हाउस में बैठे हैं। लाभ भवन का मालिक भौतिक सुख साधनों में बैठा है। इसका मतलब क्या है कि जो हमारे आ, मतलब जो हमारा फायदा होगा वो कहां से होगा? टेंथ हाउस से होगा। मतलब जब इसकी दृष्टि यहां पर पड़ती है तो एकदम बढ़िया काम करते हैं। उसके बाद मंगल 13 तारीख के बाद इलेवेंथ हाउस को, मतलब अपने ही घर को दृष्टि से देखेंगे, तो कुल मिलाकर पूरा महीना अगर हम मंगल के दृष्टिकोण से देखते हैं तो पैसे को कमाने वाला ये समय आपका रहेगा। बस आपको अपना मूड ठीक रखना है, उसको खराब होने से बचाना है। बात करते हैं हम लोग आपके ट्वेल्थ हाउस की। मालिक कौन है? गुरुदेव बृहस्पति। बहुत अच्छे स्थान पर बैठे हैं, फिफ्थ हाउस में बैठे हैं। इसका मतलब खर्चा हमारा किस साइड होगा? हमारा खर्चा हमारे अच्छे कामों पर होगा, मांगलिक कार्यों पर होगा। तो ये चीज आपको समझनी है।
जिन लोगों की अभी मैरिज नहीं हुई है, देखिए मैरिज अगर अभी आपकी नहीं हुई है Makar lagna वालों की, तो इस महीने भी कोई संभावना मुझे दिखाई नहीं दे रही कि, कि मैरिज वाला योग अभी यहाँ पर बना हुआ नहीं दिखाई दे रहा। अब हम लोग बात करते हैं उन लोगों की जिनको जॉब नहीं मिली, तो मैंने आपको बोला जॉब के लिए ये समय बहुत अच्छा है। अगर जो लोग अपने बिजनेस को बढ़ाना चाहते हैं, देखिए पूरा महीना कहीं ना कहीं पैसों से जुड़ा हुआ है, तो आपको ये जरूर समझना है कि जो पैसा आप कमाना चाहते हो पूरा प्रयास कीजिए, अपने बिजनेस पर फोकस कीजिए और अपनी सर्विस पर फोकस कीजिए। जो भी पैसा आपका बचता है उसको आप इन्वेस्टमेंट की तरफ लगाइए। तो ये टोटल ओवरऑल Makar lagna वालों का मैंने बताया आपको। और आपको वीडियो अगर अच्छी लगी उसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, थैंक यू।